हे दोस्तों, दिस इज मुकेश। वेल, कभी कभी हम लोग अपने डे टू डे लाइफ में इस तरीके के सेंटेंसेस को बोलते हैं, जहाँ पर हम लोग कहते हैं लिखना तो दूर की बात है, उसे पढ़ना तक नहीं आता, शराब तो दूर की बात है, मैं चाय तक नहीं पीता, बात करना तो दूर की बात है, यार उसने मुझे देखा तक नहीं, मारना तो दूर की बात है, वो तो एक मच्छर तक नहीं मार सकता, लैपटॉप तो दूर की बात है, मुझे मोबाइल चलाना नहीं आता। तो ऐसे सेंटेंसेस को इंग्लिश में बोलने के लिए हम लोग किस स्ट्रक्चर का यूज करते हैं, काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग स्ट्रक्चर है। तो आइए स्ट्रक्चर की तरफ बढ़ते हैं। स्ट्रक्चर में सबसे पहले ऐड करेंगे सब्जेक्ट। सब्जेक्ट को लिखने के बाद टेंस के अकॉर्डिंग टू, यदि आपका टेंस में हेल्पिंग वर्ब है तो लगाइए, नहीं तो कोई बात नहीं है। उसके बाद आपको लगाना पड़ेगा नॉट, और नॉट को राइट करने के बाद वर्ब लगाएंगे। वर्ब जिस भी फॉर्म में होगा उसको उसी फॉर्म में राइट करेंगे। वो डिपेंड करेगा कि कौन सा टेंस का आप सेंटेंस बोल रहे हैं। लास्ट में ऑब्जेक्ट लगा देंगे और ऑब्जेक्ट को लिखने के बाद लगाएंगे कमा। अब याद रखिएगा यहाँ पर कमा लगाना कंपलसरी है। यदि आप सेंटेंस में लिखते समय कमा नहीं लगा रहे हैं तो आपका सेंटेंस रॉन्ग हो जाएगा। और उसके बाद लगाएंगे हम लोग लेट अलोन। यहाँ पर जो फ्रेज आया है तो दूर की बात है, इसके लिए हम लोग फ्रेज यूज करते हैं इंग्लिश में लेट अलोन। और लेट अलोन के बाद हम लोग फिर से वर्ब राइट करेंगे। और याद रखिएगा ये वर्ब वही वर्ब होगा जो वर्ब आपका पहले वाला सेंटेंस में आएगा। अगर वहाँ पर वी फोर आएगा तो यहाँ भी वी फोर आएगा, अगर वहाँ पर वी वन आया है तो यहाँ भी वी वन आएगा, अगर वहाँ पर वी टू आएगा तो यहाँ भी वी टू आएगा। जो वर्ब वहाँ होगा वही वर्ब सेम टू सेम यहाँ पर भी होगा। और उसके बाद ऑब्जेक्ट होगा तो ऑब्जेक्ट राइट कर देंगे, अगर वर्ब आएगा तो वर्ब राइट करेंगे। यहाँ पर याद रखने वाली बात यह है कि यदि ये लेट अलोन वाला सेंटेंस आप पहले ही लिख रहे हैं और पहले वाला सेंटेंस लास्ट में लिख रहे हैं तो भी कमा लगाना पड़ेगा। कमा लगाना कंपलसरी है। तो इसको और भी बेटर तरीके समझते हैं, उसके लिए लेते हैं कुछ एग्जांपल्स। बट बुड़बक, आप लोगों को नहीं बोल रहा हूँ, इन मच्छरों को बोल रहा हूँ। बन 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 करते रहता है और खूब इधर परेशान करता है रात में वीडियो बनाते समय। चलिए फिलहाल हम लोग बढ़ते हैं सेंटेंस की तरफ। तो आज का पहला सेंटेंस है, लिखना तो दूर की बात है, उसे पढ़ना तक नहीं आता। तो इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे he doesn't know how to even read let alone write. He doesn't know how to even read let alone write. Next sentence, शराब तो दूर की बात है, मैं चाय तक नहीं पीता। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे I don't even take tea let alone wine. I don't even take tea let alone wine या अल्कोहल। नेक्स्ट सेंटेंस।
बात करना तो दूर की बात है, उसने मुझे देखा तक नहीं। तो इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे he didn't even look at me let alone talk. आप चाहे तो डिडंट को डिडंट भी पढ़ सकते हैं। तो इस सेंटेंस के लिए कह सकते हैं he didn't even look at me let alone talk. Next sentence, मुझे मारना तो दूर की बात है, वो मच्छर तक नहीं मार सकता। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे he can't kill even a mosquito let alone beat me. He can't kill even a mosquito let alone beat me. Next sentence, laptop तो दूर की बात है, उसे मोबाइल चलाना नहीं आता। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे he doesn't know how to use mobile या he doesn't know how to operate the mobile let alone laptop या ऑल लैपटॉप, आर्टिकल लगा देंगे। He doesn't know how to use the mobile या how to use a mobile let alone a laptop. Hey guys, related this structure, I'm giving you a sentence, so please write it in the comment box. If you make any mistake then I'll correct it. Hey guys, how did you find my video? If you really like this video, please like, comment and subscribe, and do not forget to share this video. Thanks for watching friends. Bye bye. हे दोस्तों, अक्सर मूवी देखते समय आप इस तरीके के सेंटेंसेस को सुनते होंगे जहाँ पर कोई एक्टर या एक्ट्रेस बोलती है ये तो बस वही जाने, ये तो आप ही जाने, ये तो वही लड़की जाने कि उसने तुम्हें धोखा क्यों दिया, ये तो पापा जाने कि उसने मुझे जाने क्यों नहीं दिया। तो ऐसे सेंटेंसेस हम लोग अक्सर डे टू डे लाइफ में काफ़ी ज़्यादा यूज करते हैं। इसको बनाने के लिए बहुत ही सिंपल और कमाल का structure है। आप इसको जानते हैं लेकिन इस तरीके के सेंटेंस को आप इंग्लिश में बोल नहीं पाते हैं। तो आइए इसके structure को देखते हैं। सबसे पहले ऐड करेंगे ओनली। इन सभी सेंटेंस को बयां करने के लिए ओनली वर्ड का यूज करेंगे। सबसे पहले लगाइए ओनली, उसके बाद सब्जेक्ट, जो भी सब्जेक्ट है, और आपको ध्यान रखना है उसके बाद जो वर्ब आएगा या तो we one आएगा या तो वी फाइव आएगा। यदि सेंटेंस में आपका subject he she it singular noun हो तो वी फाइव लगाइए, यदि सेंटेंस में subject I we you they plural हो तो we one लगाइए। इसको बेटर तरीके से समझने के लिए कुछ एग्जांपल्स देखिए। ये तो बस वही जाने, तो इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे only she knows it. Only she knows it means ये तो बस वही जाने। नेक्स्ट सेंटेंस, ये तो आप ही जाने कि खजाना कहाँ है, या नहीं तो कभी ऐसे बोलते हैं ये तो सिर्फ आप ही जाने कि खजाना कहाँ है। Only you know this where is the treasure. Only you know this where is the treasure. Next sentence, ये तो बस वही लड़की जाने कि उसने तुम्हें धोखा क्यों दिया। तो इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे only that girl knows why did she deceive you या why did she betray you. Betray या डिसीव का यूज करते हैं धोखा देने के लिए। नेक्स्ट सेंटेंस, ये तो पापा जाने उसने मुझे जाने क्यों नहीं दिया? तो इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे only that knows dash why didn't he let me go. Only that knows dash why didn't he let me go. हे दोस्तों, दिस इज मुकेश। वेल, कभी-कभी हम लोग अपने डे टू डे लाइफ में इस तरीके के सेंटेंसेस का यूज काफ़ी ज़्यादा करते हैं। इसको इंग्लिश में किस तरीके से बोलेंगे? First let me tell you what we are going to learn in this video. तुम कब कब पढ़ते हो, वह यहाँ कब कब आया था, कब कब तुम कोचिंग जाते हो, या तुम इंग्लिश की प्रैक्टिस कब कब करते हो। तो यहाँ पर जो फ्रेज आया है कब कब, इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? कब कब को व्हेन और बोलेंगे? नहीं, व्हेन के साथ अगर और लगा देंगे तो उसका हिंदी जो है कब कब नहीं होगा, वो रॉन्ग हो जाएगा। तो इसके लिए हम लोग फ्रेज यूज करेंगे how often. How often structure में सबसे पहले राइट करेंगे हाउ ऑफन, और हाउ ऑफन को राइट करने के बाद हम लोग लगाएंगे हेल्पिंग वर्ब, हेल्पिंग वर्ब के बाद सब्जेक्ट, और सब्जेक्ट के बाद main verb according to tense, जो भी टेंस रहेगा उसका मेन वर्ब आएगा, और लास्ट में अदर वर्ड्स है तो, नहीं तो कोई बात नहीं है। वेल, इसको और भी बेटर तरीके से समझते हैं, उसके लिए लेते हैं कुछ एग्जाम्पल्स। तो आज का पहला सेंटेंस है तुम कब कब पढ़ाई करते हो। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे how often do you study. How often do you study. Next sentence, तुम यहाँ कब कब आए थे। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे how often did you come here. How often did you come here. Next sentence, तुम कब कब बाजार गए थे। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे how often did you go to market. How often did you go to market. Next sentence, वह कब कब कोचिंग जाता है। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे how often does he go to coaching. How often does he go to coaching. Next sentence, वह अंग्रेजी का प्रैक्टिस कब कब करता है। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे how often does he do the practice of English. How often does he do the practice of English. Next sentence, तुमने मुझे कब कब पैसे दिए थे। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे how often did you give me money. How often did you give me money. Next sentence, तुम उससे मिलने कब कब जाओगे। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे how often will you go to meet her. How often will you go to meet her. Hey guys, इसे जुड़े मैं आपको एक सेंटेंस देता है, इसको ट्रांसलेट कीजिए कीजिए कमेंट बॉक्स में। यदि आप कोई गलती करेंगे तो मैं आपको करेक्ट करके बता दूंगा। दोस्तों वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो एक लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया और बेल आइकॉन को वेट कर लिया ताकि मेरा रोज आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन बिल्कुल टाइम पर मिलती रहे। Thanks for watching video friends and do not forget to share this video.